Hello student, Pradeep Giri academy में आपका स्वागत है। आज हम जो चैप्टर स्टडी करने वाले हैं that is electromagnetic induction. Okay, last time हमने मैग्नेटिज्म के बारे में सीख लिया था, तो आज हम स्टार्ट करेंगे ELECTROMAGNETIC INDUCTION. शॉर्ट में रिकैप या रिवीजन कर लेते हैं इसका। ओके, ELECTROMAGNETIC INDUCTION किसे कहा जाता है? ELECTROMAGNETIC INDUCTION अगर कोई चेंज होता है मैग्नेटिक फील्ड में या मैग्नेटिक फ्लक्स में, उसकी वजह से कॉइल में ईएमएफ इंड्यूस होता है, that phenomenon is known as a electromagnetic induction. उसे क्या कहा जाता है? Electromagnetic induction. The phenomenon of production of EMF in the coil when electric flux link with the coil changes, that phenomenon is known as a electromagnetic induction. तो ये समझ में आ गया। ऑब्वियसली जो प्रीवियस चैप्टर में सीखा है वही सारे टॉपिक इसमें मैग्नेटिज्म में आने वाले हैं, क्योंकि दोनों ELECTROMAGNETIC INDUCTION है। तो पहले आते हैं मैग्नेटिक फ्लक्स के ऊपर। ऑलरेडी हमने स्टडी किया है मैग्नेटिक फ्लक्स। तो मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होता है? Magnetic flux that is number of lines passing through given area. Area से, गिवन एरिया से कितने लाइंस पास करते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? Number of lines passing through given area, उसे हम क्या कहते हैं? मैग्नेटिक फ्लक्स। इंडिकेट करते हैं हम फाई से उसको, किससे इंडिकेट करते हैं? फाई से इंडिकेट करते हैं इसको। इसका ऐसा यूनिट होता है वेबर, ऐसा यूनिट वेबर, और सीजी, सीजीएस यूनिट होता है मैक्सवेल, सीजीएस यूनिट होता है मैक्सवेल। दोनों में रिलेशन हमें पता है, one weber is equal to ten raise to eight maxwell, ये हमने स्टडी किया है। Then it is a scalar quantity, क्योंकि नंबर ऑफ लाइंस है तो ये स्केलर क्वांटिटी है। देन सबसे लास्ट इसका फॉर्मूला हमने स्टडी किया है, d phi is equal to B dot D A, dot product होगा, okay, B dot D A या B D A cos theta, ये फॉर्मूला फ्लक्स के लिए अप्लाई होगा। ठीक है, तो ये हो गया मैग्नेटिक फ्लक्स के बारे में। उसके बाद इस चैप्टर में जो इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है दैट इज फैराडेज लॉ।
अब फैराडेज लॉ, दो लॉ है हमें पता है, दैट इज फर्स्ट एक क्वांटिटेटिव लॉ है और एक क्वालिटेटिव लॉ है। तो पहले क्वालिटेटिव लॉ होता है एंड देन हम क्वांटिटी के लिए फॉर्मूला फाइंड आउट करते हैं। तो फर्स्ट लॉ हम स्टडी करते हैं फैराडेज का। फर्स्ट लॉ, फर्स्ट लॉ हमें क्या कहता है? Okay, whenever there is a change in a magnetic flux link with the coil, EMF induce in a coil. ठीक है, जब भी मैग्नेटिक फ्लक्स, फ्लक्स कॉइल के साथ जो लिंक होता है मैग्नेटिक फ्लक्स वो चेंज होगा तो कॉइल में क्या जनरेट होगा? ईएमएफ जनरेट होगा। मीन्स हमने ये स्टडी किया है, जैसे हम मैग्नेट को नजदीक लेके आते हैं या मैग्नेट को दूर लेके जाते हैं तो मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होता है? चेंज होता है। उसकी वजह से क्या होता है? ईएमएफ जनरेट होता है और करंट प्रोड्यूस होता है। मीन्स करंट इंक्रीज या डिक्रीज होता है, डिपेंड करता है, या डायरेक्शन उसका चेंज होता है। ठीक है, तो जैसे ही मैग्नेट नजदीक आएगा ईएमएफ प्रोड्यूस होगा, मैग्नेट दूर जाएगा ईएमएफ प्रोड्यूस होगा। ओके, सो जब भी magnetic flux link with the coil changes and EMF is induce in a coil. अब कितना ईएमएफ इंड्यूस होगा ये हमें फर्स्ट लॉ नहीं बताता, ये हमें फर्स्ट लॉ नहीं बताता। फर्स्ट लॉ हमें क्या बताता है? Change in a magnetic flux, short में लिखता हूं मैं, चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स। अब मैग्नेटिक फ्लक्स अगर चेंज हो रहा है तो क्या होगा? ईएमएफ इंड्यूस इन कॉइल। अब ये हमें नहीं बताता है कि कितना ईएमएफ प्रोड्यूस हो रहा है, हमें सिर्फ ये क्वालिटी बता रहा है कि ईएमएफ प्रोड्यूस हो रहा है। Second law, the magnitude of induced EMF is directly proportional to rate of change of magnetic flux. क्या बोल रहा है? EMF induced is directly proportional to rate of change of magnetic flux. तो जितना मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा उतना ईएमएफ इंड्यूस होगा। तो हम कैसे लिखेंगे? E is directly proportional to d phi by dt। और अगर हम प्रोपोर्शनलिटी साइन हटा दे तो एक कांस्टेंट आएगा और एसआई यूनिट के लिए वो कांस्टेंट का वैल्यू वन होता है, इसलिए हम कांस्टेंट नहीं लेते। तो डायरेक्टली हम कैसे फॉर्मूला लिखते हैं? E is equal to d phi by d t. Okay, और तरीके इसको लिखने के, अगर इनिशियल और फाइनल आपको दिया गया है फ्लक्स तो आप ऐसे भी लिख सकते हो, final flux minus initial flux divided by time t.
अब dt की जगह टी आएगा, ठीक है। ये भी एक वे है आपको लिखने के लिए। या अनदर वे, वे आपको दिया गया, अगर नंबर ऑफ टर्न्स है, एन नंबर ऑफ टर्न्स है कॉइल में, तो यही फॉर्मूला होगा N d phi by D T. तो नंबर ऑफ टर्न्स को भी आपको इंक्लूड करना होगा। अब देखो ये हो गया आपका सेकेंड लॉ। अब अगर इस सेकेंड लॉ के साथ हम लेंस लॉ को अप्लाई करते हैं, किसको, लेंस लॉ। लेंस लॉ हमें क्या कहता है, जो भी ईएमएफ प्रोड्यूस होगा वो जो भी फ्लक्स चेंज हो रहा है उसको अपोज करेगा, उसको क्या करेगा, अपोज करेगा। मीन सिंपली अगर नॉर्थ पोल हम कॉइल के नजदीक लेके आ रहे हैं, नॉर्थ पोल हम कॉइल के नजदीक लेके आ रहे हैं, तो कॉइल में ईएमएफ जनरेट होगा और उसके वजह से मैग्नेटिक फील्ड होगा, तो ये कॉइल भी इसके नजदीक में नॉर्थ पोल जनरेट करेगा, तो नॉर्थ नॉर्थ एक दूसरे को क्या करेंगे, अपोज करेंगे। तो जो भी ईएमएफ इसमें प्रोड्यूस होता है वो क्या करता है, इस मोशन को या जो भी चेंज हो रहा है उसको अपोज करने की कोशिश करता है। तो चेंज क्या करे, हमेशा चेंज को अपोज करने वाला ईएमएफ प्रोड्यूस होगा। तो फ्लक्स चेंज हो रहा है, ये ईएमएफ इस फ्लक्स को चेंज होने से अपोज करेगा। तो यहाँ साइन क्या आएगा, माइनस आएगा। साइन क्या आएगा, माइनस आएगा। तो हम कैसे लिखेंगे, इसी, इसी फॉर्मूला में हमने अगर लेंस लॉ अप्लाई कर दिया तो ये फॉर्मूला होगा minus d phi by d t, Lenz law apply करने के बाद। तो ये फॉर्मूला हम अप्लाई करते हैं सेकेंड लॉ का। और नंबर ऑफ टर्न्स होंगे तो minus N d phi by D T, ठीक है। E is equal to minus d phi by D T और नंबर ऑफ टर्न्स होंगे तो और minus N d phi by D T, ये हमारा फॉर्मूला होगा, ठीक है। ये समझ में आ गया। नेक्स्ट, नेक्स्ट है induce EMF due to the motion of conductor. अब अगर कंडक्टर मोशन कर रहा है, induce EMF due to motion of conductor, induced EMF due to motion of conductor. अब हमारे पास एक कंडक्टर है जिसका लेंथ एल है, जिसका लेंथ एल है, और उसको हमने मैग्नेटिक फील्ड में रखा है और वो परपेंडिकुलर मूव कर रहा है। तो ये हमारा मैग्नेटिक फील्ड है जो स्क्रीन के अंदर जा रहा है या हमारे बोर्ड के अंदर जा रहा है, ठीक है। और ये इसका वेलोसिटी v से ये मैग्नेटिक फील्ड में मूव कर रहा है। मैग्नेटिक फील्ड कितना है, बी है। So if rod of length L moving perpendicular to the magnetic field B with velocity v, okay, if If rod of length L moving perpendicular perpendicular to magnetic field B moving with velocity v, moving with velocity v, उस केस में हमारा फॉर्मूला क्या होगा? इन जनरल हम फॉर्मूला यूज करते हैं E is equal to B L V, ये हमारा फॉर्मूला हम अप्लाई करते हैं। डायरेक्टली मल्टीप्लिकेशन है, इंड्यूस ईएमएफ का फॉर्मूला है EMF E is equal to B L V. अगर हम इसको जनरल फॉर्म में लेंगे, इन जनरल, अब देखो ये कंडीशन किसके लिए, जब परपेंडिकुलर होगा, एंगल 90 होगा तब, तो साइन 90 का वैल्यू 1 होता है, इसलिए हम डायरेक्टली बी एल वी लिख सकते हैं। लेकिन एंगल अगर 30 डिग्री होगा, 45 होगा, 60 होगा, उस केस के लिए ई का वैल्यू होगा B L V sine theta, ये याद रखना है। तो एंगल का वैल्यू अभी परपेंडिकुलर है इसलिए साइन का वैल्यू 90, तो general formula B L V apply होगा। हर टाइम आपको न्यूमेरिकल आएंगे उसमें परपेंडिकुलर वाला ही कंसेप्ट दिया होगा। कभी-कभी अगर एंगल चेंज हो गया तो आप ये फॉर्मूला अप्लाई करना, induce EMF is equal to E is equal to B L V. ठीक है, ये समझ में आ गया। अब यही कंडीशन हम दूसरे केस के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। अभी रॉड मूव कर रहा था, अब हम क्या करते हैं, मेटालिक रॉड रोटेट कर रहा है। अब क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है, मीन्स इसको हम पाइवोट करते हैं। ठीक है, अब ये वेलोसिटी इस तरह से नहीं जाएगी, अब हम इसको रोटेट करेंगे। क्या करेंगे, रोटेट। तो यहाँ से ये जॉइंट है और ये इस तरह से रोटेट कर रहा है, ये क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है, सर्कुलर घूम रहा है। तो मैग्नेटिक फील्ड में अगर ये रोटेशनल करेगा तो इन जनरल फॉर्मूला क्या होगा, so magnetic rod rotate in a uniform magnetic field, magnetic field B. तो इसका भी फॉर्मूला हमने स्टडी किया है, that is B is equal to E is equal to induce EMF कितना होगा, E is equal to अब B omega L square by two. हमारा फॉर्मूला क्या होगा, B omega L square by two. ठीक है, ये हमारा फॉर्मूला होगा। ये फॉर्मूला हमने डिराइव किया है अपने क्लास ट्वेल्थ क्लास के नोटबुक में भी ये फॉर्मूला है, तो इसको हमने डिराइव किया है। इसकी जगह दूसरा भी फॉर्मूला हम फ्रीक्वेंसी के टर्म में भी फॉर्मूला लिख सकते हैं, that is B A न्यू, ये फॉर्मूला भी हम लिख सकते हैं। ओके, ये भी फॉर्मूला एक है, क्योंकि ओमेगा का वैल्यू क्या होता है, because omega is equal to, omega is equal to two pi nu, ये फॉर्मूला हम यहाँ पुट कर सकते हैं, omega is equal to two pi nu. और एरिया का वैल्यू क्या होता है, पाई एल स्क्वायर। अगर ये दो वैल्यू हम पुट करेंगे तो हमें फॉर्मूला क्या बनेगा, बी ए न्यू। ठीक है, या फिर एरिया का वैल्यू भी आप डाल के इसका फॉर्मूला लिख सकते हो। ठीक है, तो अगर हमें प्रूव करना है तो किस तरह से हम इसको सॉल्व करेंगे, देखो बी ओमेगा का वैल्यू क्या है, टू पाई न्यू, और एल का वैल्यू अब यहाँ है L square divided by two, तो टू टू कट हो जाएगा, बचा क्या pi L square is nothing but area, so E is equal to B A nu. ठीक है, तो ये हमारा फॉर्मूला, दूसरा formula in terms of area बन गया है। ठीक है, नेक्स्ट थर्ड केस इस पे आते हैं हम। अब अगर डिस्क रोटेट कर रहा है, okay, if the metallic disc rotate, if अब रॉड की जगह क्या है, मेटालिक डिस्क रोटेट कर रहा है, तो सेम फॉर्मूला होगा, सिर्फ चेंज क्या होगा याद रखो, यही फॉर्मूला होगा, बी ओमेगा एल की जगह आएगा आर स्क्वायर, क्योंकि लेंथ की जगह अब रेडियस आ गया, लेंथ की जगह क्या आ गया, रेडियस आ गया, बाकी फॉर्मूला वही, once again B A nu भी फॉर्मूला हम अप्लाई कर सकते हैं इसके लिए भी। सिर्फ एरिया का वैल्यू क्या होगा यहाँ, पाई आर स्क्वायर, एरिया का वैल्यू क्या होगा, पाई आर स्क्वायर। तो तीन केसेस हमने स्टडी कर दिए, अगर रॉड परपेंडिकुलर मूव कर रहा है, अगर रॉड रोटेट कर रहा है या डिस्क रोटेट कर रहा है, ये तीनों कंसेप्ट हमने स्टडी कर लिए। इसके बाद आते हैं मेन टॉपिक जो हमने स्टडी किया है इस चैप्टर में, सेल्फ इंडक्टेंस। ओके, तो अब नेक्स्ट टॉपिक है हमारा सेल्फ इंडक्टेंस। एल से इंडिकेट किया जाता है इसको, एल से इंडिकेट किया जाता है। तो अब इसमें क्या होता है, जब हम कॉइल में ईएमएफ इंड्यूस करते हैं, ओके, तो कॉइल क्या करता है, या फिर कॉइल में करंट चेंज होता है, तो जब कॉइल में करंट चेंज होता है उसकी वजह से magnetic flux link with the coil is also changes, और वो मैग्नेटिक फील्ड क्या करेगा, वापस कॉइल को ही, कॉइल में ही बैक ईएमएफ प्रोड्यूस करेगा। Okay, and that opposition create by the coil is known as a self inductance. The property of a coil by virtue of which the coil oppose the change, change in the strength of current flowing through it is known as a self inductance. Means अगर कॉइल में हम करंट को वेरी कर रहे हैं, कॉइल में हम क्या कर रहे हैं, करंट को वेरी कर रहे हैं, करंट चेंज हो रहा है, ऐसे मान लो करंट क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है, अगर करंट चेंज हो रहा है तो magnetic flux link with the coil क्या होगा, चेंज होता रहेगा। इसकी वजह से जो करंट चेंज हो रहा है उसको कॉइल अपोज करेगा, प्रोड्यूसिंग ईएमएफ।
This phenomenon is known as a self inductance. तो कॉइल में जो करंट है वो कॉइल खुद ही अपने करंट को अपोज करता है, that phenomenon is known as a self inductance. ठीक है, सेल्फ इंडक्टेंस दैट इज, उसमें फॉर्मूला है flux is directly proportional to current. तो जितना करंट पास होगा उतना मैग्नेटिक फ्लक्स प्रोड्यूस होगा, तो magnetic flux is directly proportional to current. या फिर अगर हम प्रोपोर्शनलिटी साइन निकाल देंगे तो इसमें कांस्टेंट आएगा, that is known as a L, self inductance. Okay, इसे कहते हैं सेल्फ इंडक्टेंस। तो ये हमारा एक फॉर्मूला, इससे हम फॉर्मूला निकालेंगे L is equal to phi by I, ये हमारा एक फॉर्मूला। दूसरा एक फॉर्मूला है E is equal to L D I by D T. अगर हम डेरिवेटिव लेंगे इसका, d phi by D T is nothing but E and L D I by D T. अब देखो ये अपोज करता है इसलिए इसमें माइनस साइन आ जाता है। क्या साइन आ जाता है? माइनस साइन आ जाता है, ये हमें याद रखना है। तो ये इंड्यूस ईएमएफ, अगर हमें ईएमएफ फाइंड आउट करना है तो ईएमएफ के लिए ये फॉर्मूला होगा, और अगर हमें फ्लक्स फाइंड आउट करना है तो मैग्नेटिक फ्लक्स के लिए ये फॉर्मूला हमें अप्लाई करना होगा। जब भी फ्लक्स फाइंड आउट करना होगा और सेल्फ इंडक्टेंस दिया है तो एल आई वाला फॉर्मूला यूज करना होगा, और जब ईएमएफ फाइंड आउट करना है तो L D I by D T वाला फॉर्मूला हमें यूज करना है। इसका एसआई यूनिट आपको पता है, एसआई यूनिट हेनरी, एच से डिनोट किया जाता है, एच से डिनोट किया जाता है। ठीक है, दूसरा भी यूनिट है इसका, दूसरा भी यूनिट कौन सा है? वेबर पर एम्पियर, ये भी एक यूनिट है। और भी यूनिट है इसके, वोल्ट सेकेंड पर एम्पियर भी है, वोल्ट सेकेंड पर एम्पियर, ये भी यूनिट है। ठीक है, ये समझ में आ गया। ये हो गया सेल्फ इंडक्टेंस। अगर सेल्फ इंडक्टेंस आपको पता है, सिमिलरली इसमें म्यूचुअल इंडक्टेंस होता है। म्यूचुअल इंडक्टेंस दो कॉइल के बीच में होता है, मीन्स यहाँ दो कॉइल होंगे, कॉइल वन एंड कॉइल टू, या primary coil and secondary coil. तो एक कॉइल में करंट चेंज होगा, उसका इफेक्ट कहाँ होगा? दूसरे कॉइल पे होगा, इसका इफेक्ट दूसरे कॉइल पे होगा। That is known as a mutual inductance. The property of a two coils by the virtue of which each oppose each oppose the, the change in a strength of a current. Okay, ये क्या करेंगे? दोनों अपोज करेंगे एक दूसरे को। अगर दोनों में करंट चेंज हो रहा है, दोनों एक दूसरे को अपोज करेंगे। ओके, जो भी करंट प्रोड्यूस हो रहा है उसको अपोज करेंगे। अगर करंट चेंज हो रहा है उसको अपोज करेंगे। कैसे अपोज करेंगे? फ्लक्स जनरेट करके, मैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट करके या ईएमएफ जनरेट करके। ओके, तो ईएमएफ जनरेट करने के लिए हमें क्या करना होगा? फ्लक्स को चेंज करना होगा। तो यहाँ भी सेम फॉर्मूला है, flux is directly proportional to I या flux is equal to M I. दो कॉइल है इसलिए यहाँ म्यूचुअल इंडक्टेंस वाला फॉर्मूला आएगा। अब सिंपली वही फॉर्मूला हमें रिपीट करने हैं और E is equal to दूसरा formula minus M D I by D T, same formula है, इसके यूनिट भी हेनरी है, ठीक है, तो जैसे सेल्फ इंडक्टेंस है वैसे ही म्यूचुअल इंडक्टेंस, तो हमें फॉर्मूले सिर्फ याद रखने हैं। तो अगर फ्लक्स फाइंड आउट करना है म्यूचुअल इंडक्टेंस के लिए तो phi is equal to M I, और अगर E M F find out करना है तो minus M D I by D T, ये फॉर्मूला हमें अप्लाई करने होंगे। ओके, तो अब कुछ हम फॉर्मूला सीख लेते हैं, या फॉर्मूला आपको याद रखने हैं कुछ जो बुक में आपके नए हैं नहीं है, लेकिन कुछ फॉर्मूला सेल्फ इंडक्टेंस के और म्यूचुअल इंडक्टेंस के आपको पता होने चाहिए। तो सेल्फ इंडक्टेंस के फॉर्मूले हम लिख लेते हैं पहले, सेल्फ इंडक्टेंस, सेल्फ इंडक्टेंस के फॉर्मूले। तो फॉर सर्कुलर कॉइल, पहले हम केस ले लेते हैं सर्कुलर कॉइल के लिए, ठीक है। फर्स्ट है हमारा circular coil. Okay, circular coil के लिए मीन्स हमारे पास सर्कुलर कॉइल है। अब सर्कुलर कॉइल के लिए फॉर्मूला हमें फाइंड आउट करना है सेल्फ इंडक्टेंस के लिए, तो उसका फॉर्मूला होगा L is equal to, L is equal to mu zero pi, mu zero pi N square R divided by two, divided by two. तो ये आपको सर्कुलर कॉइल के लिए फॉर्मूला याद रखना है, mu zero pi N square R divided by two. Mu zero आपको पता है, पाई भी कांस्टेंट है, N square number of turns, R is a radius. तो ये सर्कुलर कॉइल के लिए फॉर्मूला होगा। नेक्स्ट अगर स्क्वायर कॉइल है, सेकेंड अगर स्क्वायर कॉइल है, स्क्वायर कॉइल के लिए हमें फॉर्मूला अगर याद रखना है तो उसके लिए फॉर्मूला है L is equal to two under root two, two under root two, बाकी ऑलमोस्ट क्वांटिटी वही है, mu zero N square A divided by two, divide sorry divided by pi, divided by pi. और यहाँ ए क्या होगा, इसका लेंथ, ए क्या होगा, स्क्वायर का लेंथ। तो ये हमें याद रखना है two root two mu zero N square A divided by pi. तो ये हमारे स्क्वायर कॉइल के लिए फॉर्मूला आपको याद रखना है। बाकी तो हमने सीखा है थर्ड टोरॉइड, टोरॉइड के लिए फॉर्मूला, टोरॉइड का formula L is equal to mu zero N square R divided by two, and then solenoid के लिए फॉर्मूला, L is equal to solenoid के लिए mu zero N square A divided by two, sorry divided by L, mu zero N square A divided by L. ये है हमारा सोलेनॉइड के लिए फॉर्मूला, ये टोरॉइड के लिए, ये स्क्वायर कॉइल के लिए और ये सर्कुलर कॉइल के लिए। तो ये चार फॉर्मूले आपको याद रखने हैं सेल्फ इंडक्टेंस के लिए, ठीक है। वैसे ही सिमिलरली म्यूचुअल इंडक्टेंस के लिए भी आपके लिए आपके पास फॉर्मूले हैं, थोड़े हमारे पास फॉर्मूले, उसको भी याद रखना है आपको। तो फॉर म्यूचुअल इंडक्टेंस, अब म्यूचुअल इंडक्टेंस में हमारे पास दो कॉइल होंगे, कितने होंगे? दो कॉइल होंगे। अब दो सर्कुलर कॉइल है हमारे पास, कॉन्सेंट्रिक कॉइल है, तो दो कॉइल है, दो कॉन्सेंट्रिक सर्कुलर कॉइल है हमारे, two concentric circular coil, two दो कॉइल है, दोनों कॉन्सेंट्रिक है, two concentric circular coil, almost same formula, थोड़ा सा चेंज है। तो म्यूचुअल इंडक्टेंस के लिए जो फॉर्मूला होगा उसमें थोड़ा सा चेंज होगा, that is mu zero pi N one N two. अब यहाँ नंबर ऑफ टर्न्स पहले कॉइल में number of two, second coil में, then R square divided by two R, R square divided by two R, where small r is the radius of small coil and capital R is the radius of big coil. तो स्मॉल कॉइल की रेडियस ऊपर आएगी और अंदर वाले कॉइल की रेडियस ऊपर आएगी और बाहर वाले कॉइल की रेडियस नीचे आएगी, ठीक है। अब दो हमारे पास स्क्वायर कॉइल है, दो स्क्वायर कॉइल है। अब इसमें म्यूचुअल इंडक्टेंस कितना होगा, टू कॉन्सेंट्रिक स्क्वायर कॉइल, ठीक है। अब एक का लेंथ लेते हैं स्मॉल एल, छोटा जो स्क्वायर है उसका जो लेंथ होगा वो स्मॉल एल होगा, और जो बड़ा हमारा कॉइल है स्क्वायर कॉइल उसका लेंथ होगा कैपिटल एल, उसका लेंथ होगा capital L. Once again same formula जो हमने सेल्फ इंडक्टेंस में यूज किया है वही formula, two root two mu zero. अब नंबर ऑफ टर्न्स इसमें इंक्लूड करना है हमें, N one N two L square divided by नीचे आएगा हमारा पाई और बड़े वाले कॉइल का लेंथ। ठीक है, ये हो गया टू कॉन्सेंट्रिक स्क्वायर कॉइल के लिए। अब थर्ड सोलेनॉइड्स, अगर दो सोलेनॉइड्स है तो इस तरह से हमारा एक सोलेनॉइड है और उसके ऊपर अगर दूसरा सोलेनॉइड हमने लगाया है, दो सोलेनॉइड है। अब एक में number of turns N one होंगे, एक में एन टू होंगे, उस केस में फॉर्मूला होगा हमारा M is equal to mu zero N one N two, दोनों में number of turns N one N two A divided by L, divided by L. So mu zero N one N two A divided by, तो सेल्फ इंडक्टेंस और ये हमारे concentric square means mutual inductance, दोनों के लिए ये फॉर्मूले आपको याद होने चाहिए। ठीक है, देन आते हैं सीरीज एंड पैरेलल कॉम्बिनेशन पे। किस पे आते हैं? Series and parallel combination. Series and parallel combination जैसे रेजिस्टेंस में होता है सिमिलर यहाँ भी होता है, सिमिलरली यहाँ भी होता है। तो सीरीज कॉम्बिनेशन अगर हम लेंगे तो अब हमारे पास इंडक्टर है, इंडक्टर का अगर हम सीरीज कॉम्बिनेशन करेंगे, दो inductor L one and L two, अगर वो सीरीज में कनेक्टेड है तो सिंपली इसका फॉर्मूला होगा L S is equal to L one plus L two. Same formula जैसे हम अप्लाई करते हैं वैसे ही है। ओके, और पैरेलल कॉम्बिनेशन में फॉर पैरेलल कॉम्बिनेशन अगर दो L one and L two अगर ये पैरेलल में कनेक्ट है तो पैरेलल के लिए होगा वन अपॉन अप्लाई करते हैं हम यहाँ, one upon L P is equal to one upon L one plus one upon L two. ठीक है, तो सिमिलर जैसे रेजिस्टेंस के फॉर्मूले वही सेम फॉर्मूले हमें इंडक्टर के लिए अप्लाई करना है, सीरीज के लिए और पैरेलल के लिए। अगर कॉइल नजदीक आ जाएंगे, अगर कॉइल नजदीक आ जाएंगे तो इसमें म्यूचुअल इंडक्टेंस आ जाएगा। इसमें क्या आ जाएगा? म्यूचुअल इंडक्टेंस आ जाएगा। मींस अगर ये दो coil L one and L two नजदीक आ गए तो इसमें म्यूचुअल इंडक्टेंस भी आ जाएगा। अगर म्यूचुअल इंडक्टेंस है तो यही फॉर्मूला हमारा चेंज होगा, that is L S is equal to L one plus L two plus minus two M. अब म्यूचुअल इंडक्टेंस दो टू टाइम्स क्यों होगा, क्योंकि एल वन इसके ऊपर इफेक्ट करेगा और एल टू इसके ऊपर इफेक्ट करेगा, तो mutual inductance two, two times होगा। तो यहाँ अगर म्यूचुअल इंडक्टेंस प्रेजेंट है तो ये फॉर्मूला अप्लाई होगा दो कॉइल में। यहाँ भी अगर दो कॉइल नजदीक आ गए तो इसमें क्या होगा, म्यूचुअल इंडक्टेंस अप्लाई होगा। तो हम एलपी का फॉर्मूला कैसे लिखेंगे, पहले LP is equal to L one L two divided by L one plus L two, ठीक है, ये हमारा फॉर्मूला है। अगर म्यूचुअल इंडक्टेंस इसमें आ गया, सपोज ये दोनों कॉइल नजदीक आ गए और इसमें म्यूचुअल इंडक्टेंस आ गया, तो यही फॉर्मूला कैसे होगा, L one L two minus M square divided by L one plus L two plus minus two M, plus minus two M. तो अगर म्यूचुअल इंडक्टेंस प्रेजेंट है तो हमें ये फॉर्मूला पैरेलल के लिए अप्लाई करना होगा, ठीक है, ये समझ में आ गया। तो यहाँ हमारा ऑलमोस्ट चैप्टर फिनिश होता है, ये स्मॉल स्मॉल टॉपिक हमने स्टडी किए हैं। अब आते हैं न्यूमेरिकल्स पे, अब आते हैं न्यूमेरिकल्स पे। देखो पहला न्यूमेरिकल्स क्या दिया है हमें, an electron move on a straight line path X Y as shown in the A B C D is a coil, as shown the A B C D is a coil adjacent to the path of electron. What will be the direction of current if any induced in a coil? अब देखो ये इलेक्ट्रॉन एक्स वाई पाथ पे घूम रहा है और इस कॉइल में जो करंट प्रोड्यूस होगा, ओके, तो उसका डायरेक्शन क्या होगा। तो जैसे ही इलेक्ट्रॉन नजदीक आएगा, मैग्नेटिक फ्लक्स इसके सराउंडिंग में, इलेक्ट्रॉन अगर घूम रहा है तो ये क्या प्रोड्यूस करेगा, करंट, और उसके साथ मैग्नेटिक फील्ड भी होगा, तो मैग्नेटिक फील्ड बढ़ेगा तो मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा और ये अपोज करेगा तो रिवर्स डायरेक्शन में करंट प्रोड्यूस करेगा। जब ये दूर जाएगा तो मैग्नेटिक फ्लक्स वापस चेंज होगा, कम होता जाएगा, उसको अपोज करने के लिए भी अपोज डायरेक्शन, अपोजिट डायरेक्शन में ये करंट प्रोड्यूस करेगा कॉइल में। तो जब भी, भी करंट प्रोड्यूस होगा वो क्या होगा, रिवर्स होगा, वो क्या होगा, रिवर्स होगा। तो the current will reverse its direction as the electron goes past the coil. तो इलेक्ट्रॉन जैसे ही इसको पास करेगा तो डायरेक्शन इसका रिवर्स होगा, क्या होगा, रिवर्स होगा। तो ये ऑप्शन हमारा क्या होगा, करेक्ट होगा। नेक्स्ट सम पे आते हैं। Consider a metal ball of a radius R moving at the constant velocity v in a uniform magnetic field of induction B. Assume that the direction of velocity forms an angle alpha with the direction of B. The maximum potential difference between the two points on the ball is. अब देखो हमने क्या लिया है, मेटल बॉल, और वो मैग्नेटिक फील्ड में फ्लो कर रहा है, मैग्नेटिक फील्ड में वो घूम रहा है। तो यहाँ हमारा मैग्नेटिक फील्ड है बी, इसमें हमने एक मेटल बॉल को रखा है, किसको रखा है, एक मेटल बॉल को रखा है।
अब ये v velocity के साथ ट्रैवल कर रहा है, ये किसके साथ ट्रैवल कर रहा है, v इतने वेलोसिटी के साथ ट्रैवल कर रहा है। अब देखो B और V में एंगल कितना दिया है, अल्फा। तो यहाँ B का डायरेक्शन, ये V का डायरेक्शन, दोनों में एंगल कितना है, अल्फा। अब हमें क्या फाइंड करना है, अब इसमें ईएमएफ इंड्यूस होगा, इसमें क्या होगा, ईएमएफ इंड्यूस होगा। मैक्सिमम ईएमएफ हमें फाइंड आउट करना है, मैक्सिमम पोटेंशियल डिफरेंस। तो जितने पॉइंट दूर होंगे उतने पोटेंशियल डिफरेंस ज्यादा होगा। अब दूर वाले पॉइंट कहाँ होते हैं, डायमीटर पे होते हैं। कहाँ होते हैं, डायमीटर पे होते हैं। तो अब ये हो गया डायमीटर, डायमीटर का लेंथ कितना होगा, टू आर, क्योंकि रेडियस आर दिया है हमें, रेडियस क्या दिया है, आर। तो अब डायमीटर दो पॉइंट हम कहाँ लेंगे, टू आर वाले दो पॉइंट लेंगे। अब हमें फाइंड आउट करना है यहाँ ईएमएफ इंड्यूस। तो ईएमएफ इंड्यूस का फॉर्मूला क्या है, E is equal to B L V sine, angle कितना है, अल्फा। अब लेंथ का वैल्यू कितना है, टू आर। तो सिंपली हम क्या पुट कर देंगे, B two R V sine alpha. अब ये ऑप्शन कहाँ है वो देख लो, ये देखो two R B V sine alpha. तो ये आंसर हमारा क्या होगा, करेक्ट होगा। ये आंसर क्या होगा हमारा, करेक्ट होगा। ठीक है, नेक्स्ट हम पे आते हैं। Next, the magnetic flux link with the coil varies as phi is equal to 3t square plus 4t plus 9. The magnitude of EMF induced at t is equal to 2 second is. अब ईएमएफ का फॉर्मूला हमें पता है, ईएमएफ का फॉर्मूला क्या है, हमें phi तो दिया गया है, phi is equal to 3t square plus 4t plus 9. अब ईएमएफ क्या होता है, d phi by dt। तो अब इसका हमें डेरिवेटिव लेना पड़ेगा। अब इसका डेरिवेटिव लेंगे तो क्या आएगा, 6t plus 4, t cut जाएगा, कांस्टेंट का डेरिवेटिव 0। अब हमें टाइम का वैल्यू दिया है at t is equal to 2 second. EMF का वैल्यू क्या होगा, t into sorry six into two, six into two plus four, तो ये होगा 12 plus 4 that is 16 volt. तो हमारा आंसर बी 16 वोल्ट क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, ये समझ में आया। नेक्स्ट सम पे आते हैं। नेक्स्ट सम हमें क्या दिया है, magnetic flux passing through a coil is initially 4 into 10 raised to minus 4 Weber. It reduced to 10% of its original value. Original value से कितना रिड्यूस हो रहा है, 10%. In t second, the EMF induced is EMF induced is 0.7 millivolt. Then T in second is, then T in a second. अब हमें इनिशियल फ्लक्स दिया है और हमें फाइनल फ्लक्स दिया है। क्या दिया है, इनिशियल और फाइनल फ्लक्स दिया है। तो पहले इनिशियल फ्लक्स लिख लेते हैं हम। इनिशियल फ्लक्स कितना दिया है हमें, Four into ten raise to minus four weber. और उन्होंने क्या कहा है, फाइनल जो फ्लक्स है हमारा वो क्या हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है, कितने, टेन परसेंट से। Ten percent means ten divided by hundred of original value, means initial value से ये कम हो रहा है, इनिशियल वैल्यू से ये कम हो रहा है। तो अब ओरिजिनल वैल्यू से कम होगा तो कितना होगा ये, zero point four into ten raise to minus four weber. ठीक है, ये होगा हमारा फाइनल। अब हमें क्या फाइंड करना है, टाइम फाइंड आउट करना है, और ईएमएफ हमें दिया गया, ई का वैल्यू हमें दिया है, तो ई का फॉर्मूला क्या होगा, E initial minus final, initial minus final divided by T, divided by T. So E का वैल्यू हमें दिया है zero point seven two into ten raise to minus three, milli में दिया है इसलिए volt is equal to initial value कितना है, four into ten raise to minus four minus zero point four into ten raise to minus four divided by time, divided by time. अगर हम फाइंड आउट करेंगे तो कितना आएगा, three point six into ten raise to minus four, time यहाँ चला जाएगा और डिवाइड में zero point seven two into ten raise to minus three. इसको अगर हम सॉल्व करेंगे, T is equal to three point six into ten raise to minus four, seven point two into ten raise to minus four. अब ये तो कट जाएगा, तो ये होगा थर्टी सिक्स टू ज़ा seventy two, one by two nothing but zero point five volt, zero point five second, sorry zero point five second. तो टाइम कितना होगा हमारा, आंसर देखो इसमें सी आंसर है, C is equal to zero point five second. ये आंसर क्या होगा हमारा, करेक्ट होगा। Next sum, an aircraft with wing span of forty metre flies with the speed of one hundred and eighty kilometre per hour. Okay, अब हमारे पास एक एयरक्राफ्ट है, विंग स्पैन जिसका मीन जिसके विंग्स कितने लंबे हैं, forty metre, flies with the speed of one hundred and means one zero eight zero kilometre per hour in a eastward direction at a constant altitude in the northern hemisphere where the vertical component of the earth magnetic field is one point seven five into ten raised to minus five Tesla, then the EMF developed between the tip of the wings is. अब देखो इस फॉर्मूला में आपको क्या करना है या इस न्यूमेरिकल में आपको कर, करना क्या है, सिर्फ आपको टर्म को फाइंड आउट करना है, मीन्स कौन से कौन से टर्म आपको दिए गए हैं, पहले टर्म फाइंड आउट करो। बहुत बार इस टाइप के सन में कंफ्यूज किया जाता है कि ये घूम रहा है, वो घूम रहा है, यहाँ घूम रहा है, वो हमें देखना नहीं है। हमें क्या देखना है, हमें गिवन क्या दिया है। पहले तो हमें लेंथ दिया गया है, क्या दिया गया है, लेंथ।
Length का वैल्यू कितना दिया गया है, 40 मीटर। नेक्स्ट हमें क्या दिया गया है, हमें दिया गया है स्पीड। सो वी का वैल्यू दिया गया है 1080 kilometre per hour. Okay, kilometre per hour. तो इसको हमें कन्वर्ट करना होगा मीटर पर सेकेंड में। और तीसरा हमें दिया गया है magnetic field B, vertical magnetic field 1.75 into ten raise to minus five tesla. तो जब भी, और हमें ईएमएफ पूछा है, हमें क्या पूछा है, ईएमएफ। तो इस केस में जब भी हमें ये तीन क्वांटिटी मिलती है तो डायरेक्टली फॉर्मूला आपको अप्लाई करना होता है E is equal to B L V, याद रखना डायरेक्टली। अगर एंगल दिया होगा तो साइन थीटा आ जाएगा, क्या आ जाएगा, साइन थीटा आ जाएगा। अब आपको इसको कन्वर्ट करना है किलोमीटर पर आवर में, तो यहाँ फाइव बाई एटीन से आपको मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करना होता है इसको। तो देखो बी का वैल्यू कितना है, one point seven five into ten raise to minus five, L का वैल्यू हमारा फोर्टी और वी का value one zero eight zero into five by eighteen metre per second. आप इसको सॉल्व करोगे, मल्टीप्लाई करोगे, ओके, तो इसका आंसर नियर अबाउट आता है 0.21। कितना आता है, 0.21 वोल्ट। तो हमारा ए आंसर क्या होगा, करेक्ट होगा। इसको आप मल्टीप्लाई करोगे, इसको डिवाइड करोगे तो आंसर कितना आएगा, 0.21 वोल्ट। चलो अब नेक्स्ट हम देखते हैं, a rod of 10 centimeter length is moving perpendicular to the uniform magnetic field. अब परपेंडिकुलर दिया है हमें, लेंथ दिया है, तो uniform magnetic field intensity 5 into ten raised to minus four weber per meter square. If the acceleration of rod is 5 meter per second square, then the rate increase of induced EMF is, rate of increase of induced EMF. हमें क्या चाहिए, rate of increase of induced EMF. देखो अब हमें वैल्यू क्या दिया है, लेंथ दिया है, length is equal to 10 centimetre, 10 centimetre 10 into ten raise to minus two metre. Then हमें क्या दिया है, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड बी हमें दिया गया है 5 into ten raise to minus four weber per metre square. Then acceleration दिया गया है, क्या दिया गया है, acceleration is equal to 5 metre per second square. और हमें फाइंड क्या करना है, rate of increase means induce EMF का फॉर्मूला क्या है हमारे पास, E is equal to B L V. अब अगर हमें रेट फाइंड आउट करना है तो इसका डेरिवेटिव लेना होगा। अब देखो B और L तो कांस्टेंट रहेगा, तो डेरिवेटिव किसका आएगा, वेलोसिटी का, dv by D T. तो यही हमारा फॉर्मूला होगा, rate of EMF is equal to B E, velocity, rate of velocity means एक्सेलरेशन। क्या आएगा? एक्सेलरेशन। अब ये वैल्यू हमें पुट करना है, बी एल वी दोनों तीनों वैल्यू हमें पुट करना है। बी का वैल्यू कितना है? Five into ten raise to minus four into L का value ten raise to minus one अगर आप मल्टीप्लाई करोगे, और ए का वैल्यू है फाइव, तो हमारा आंसर होगा twenty five into ten raise to minus five, twenty five into ten raise to minus five volt second. अब देखो ट्वेंटी फाइव यहाँ into ten raise to minus five हमें कहीं नहीं मिल रहा है, तो हम इसको पॉइंट शिफ्ट कर देंगे। क्या कर देंगे? Point shift, that is two point five into ten raise to minus four. तो हमारा जो आंसर ए है two point five into ten raise to minus four, ये क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा। ओके, मीटर पर सेकेंड, वोल्ट पर सेकेंड, वोल्ट पर सेकेंड, ठीक है, वोल्ट पर सेकेंड। तो जैसे आप यहाँ यूनिट देखोगे वोल्ट पर सेकेंड, तो ये दो ऑप्शन तो कट हो रहे हैं, तो बचे ये दो ही ऑप्शन, वोल्ट पर सेकेंड। अब आते हैं next, a wheel of ten spokes each of length L meter is rotate with the uniform angular velocity omega in a plane normal to the magnetic field B. The EMF induced between the axle and the rim of the wheel. EMF induced between the axle and the rim of the wheel हमें फाइंड आउट करना है। तो देखो हमें क्या दिया गया है, हमें दिया गया है एक व्हील और ये एक्सेल है बीच में घूमने वाला, और इसमें टेन स्पोक्स है। कितने स्पोक्स है? टेन स्पोक्स है। So wheel with the ten spokes each of length L, इसका लेंथ कितना है? एल, तो रेडियस हमारा एल हो गया। Rotate with the uniform angular velocity omega, omega इसका एंगुलर जो कि कांस्टेंट होगा, in a plane normal to the magnetic field B का वैल्यू हमें दिया गया है। ईएमएफ इंड्यूस हमें फाइंड आउट करना है, ईएमएफ इंड्यूस हमें फाइंड आउट करना है। तो अब ईएमएफ इंड्यूस के लिए वापस वही formula B L V, B L V, लेकिन वेलोसिटी, अब वेलोसिटी देखो जब रोटेशनल मोशन होता है ओमेगा तो कांस्टेंट रहता है, लेकिन वेलोसिटी क्या होती है? चेंज होती है। वेलोसिटी क्या होती है? चेंज होती है। रिम की वेलोसिटी, यहाँ जो सेंटर में पॉइंट रहेगा उसकी वेलोसिटी जीरो, और यहाँ की वेलोसिटी रहेगी we, ending वाली वेलोसिटी क्या रहेगी? वी रहेगी। तो उस केस में हमें फॉर्मूला वी एवरेज हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा। V average is equal to zero plus V by two, zero plus V by two, तो ये होगा हमारा we by two, और v is equal to R omega, v is equal to R omega, तो यहाँ होगा आर ओमेगा by two, R omega by two, ठीक है। But R is equal to L, तो V average is equal to L omega by two. R का वैल्यू क्या है, R is equal to L. अब वी की जगह आएगा वी एवरेज, तो हम फॉर्मूला क्या पुट करेंगे, बी एल, वी एवरेज का वैल्यू एल ओमेगा बाय टू, तो क्या होगा ये B L square omega by two, कहीं पे है B omega L square by two, B omega L square by two. तो हमारा आंसर अब ये जो है बी वाला वो करेक्ट है, बी वाला क्या है, करेक्ट है, ठीक है। यहां तक समझ में आ गया। Next sum, a long solenoid has hundred thousand turns. When the current of 4 ampere is flows through the flows through it, the magnetic flux linked with the each turn of solenoid is 4 into 10 raised to minus 3 Weber. The self inductance of solenoid is, self inductance of solenoid is. Simple problem. Self inductance का फॉर्मूला हमें फ्लक्स दिया गया है, नंबर ऑफ टर्न्स दिया गया है, फ्लक्स दिया गया है और करंट दिया गया है। अगर आप पुट करोगे कितने टर्न्स है, 1000 टर्न्स इनटू फ्लक्स कितना दिया गया है इसमें, link with the each 4 into ten raise to minus three और करंट का वैल्यू दिया है 4, तो ये कट हो जाएगा 3, then means 1 henry answer आएगा। कितना आएगा, 1 हेनरी, ठीक है। ये आंसर क्या होगा हमारा, करेक्ट होगा। Next, the induce EMF between A and D in the given figure. अब देखो ए और डी के बीच में हमें इंड्यूस ईएमएफ फाइंड आउट करना है, तो मैं यहाँ दो पॉइंट ले लेता हूँ, पॉइंट बी और पॉइंट सी। तो अगर हम बी पॉइंट से ड्रॉ करना स्टार्ट करते हैं तो देखो बी टू सी एक हमारा 4 एम्पियर मीन्स ये हो गया बी टू सी, एक हमारा हो गया 4 हेनरी। देन बी से स्टार्ट करेंगे और सी तक जाएंगे, ये हमारा दूसरा इंडक्टर हो गया, ये हमारा दूसरा इंडक्टर हो गया यहाँ 4 हेनरी। और बी से स्टार्ट करेंगे डी तक जाएंगे और वापस सी में, तो ये हमारा तीसरा इंडक्टर हो गया। तो ये पैरेलल कॉम्बिनेशन, ये क्या है, पैरेलल कॉम्बिनेशन। बी से स्टार्ट कर रहे हैं और सी तक जा रहे हैं, याद रखो। तो इस तरह का अगर कॉम्बिनेशन आता है तो ये क्या होता है, पैरेलल कॉम्बिनेशन। तो सिंपली पैरेलल कॉम्बिनेशन, तीनों भी इक्वल है, तो पैरेलल कॉम्बिनेशन क्या होगा, L P is equal to four by three. Directly आप क्या करोगे, फोर बाई थ्री, तो फोर बाई थ्री का आंसर 1.33 हेनरी। तो सी हमारा क्या होगा, करेक्ट होगा, सी हमारा करेक्ट होगा, ठीक है। ये समझ में आ गया। तो इस टाइप के प्रॉब्लम आपको पूछे जाएंगे, इस टाइप के प्रॉब्लम आपको पूछे जाएंगे। तो यहाँ तक हम रुकते हैं, ओके। तो यहाँ हमारा electromagnetic induction चैप्टर और उसके PYQ खत्म हुए, ओके। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, नेक्स्ट लेसन के साथ। तब तक अगर हमें आपको लेक्चर पसंद आए तो उसको लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, बाय बाय।